हेलो फ्रेंड, मैं Ruchi Verma, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम आपको बनाकर दिखाने जा रहे हैं दो मिनट में बनने वाली बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई। इस मिठाई को बनाने के लिए हमें ना गैस जलाने की ज़रूरत है और ना ही हमें घी की ज़रूरत है। ये बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई है और बहुत जल्दी बनकर भी तैयार होती है।
इस मिठाई को बनाने के लिए हमने एक चम्मच दूध लिया और एक चम्मच मलाई ली है। इसे हमने अच्छे से मिला लिया है। दो बड़े चम्मच हमने इसमें मिल्क पाउडर लिए हैं और एक बड़ा चम्मच हमने कसी हुई गरी। बिना गैस जलाए हम आपको ये मिठाई बनाकर दिखा रहे हैं। अब हम एक बाउल लेंगे, इसमें हम मिल्क पाउडर डालेंगे, साथ ही इसमें हम डाल रहे हैं कसी हुई गरी और हमने जो दूध और मलाई ली थी वो इसमें हम डाल देंगे। इसमें हम दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी डालेंगे। चीनी आप कम ज़्यादा अपने स्वाद के अनुसार कर सकते हैं और इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिल चुकी हैं। अब इसमें हम दो चम्मच नारियल का बुरादा डालेंगे। आप इसमें अपने मनपसंद अनुसार कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। ध्यान रखिएगा, इसमें हमें बहुत ज़्यादा दूध और मलाई नहीं मिलानी है। इसमें हमें सिर्फ एक चम्मच दूध और एक चम्मच मलाई ही मिलानी है। अब हम इसके पेड़े बनाएंगे। पेड़े आप किसी भी आकार में बना सकते हैं, छोटे या बड़े। हम इसके मीडियम साइज़ के छोटे पेड़े बना रहे हैं और इस पे हम थोड़ा सा नारियल का बुरादा डालेंगे। इसी तरीके से हम अपने सभी पेड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। पेड़े बनकर तैयार हैं। अब इसमें हम बादाम लगाएंगे। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स अपनी मनपसंद अनुसार कोई भी डाल सकते हैं और थोड़ा सा हम नारियल का बुरादा ऊपर से डालेंगे। दो मिनट के अंदर हमारी स्वादिष्ट मिठाई बनकर तैयार है। ये देखने में जितनी अच्छी लग रही उससे भी ज़्यादा ये खाने में स्वादिष्ट है।
आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं आपसे आने वाली अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।